दोस्तों, अगर आपका भी सपना है बिहार पुलिस में सरकारी नौकरी का, अगर आपका भी ड्रीम जॉब वर्दी वाला जॉब है तो आपके लिए दोस्तों एक सर्वश्रेष्ठ मौका है। ऐसा मौका बार बार नहीं आता है, तो इसलिए आपको हाथ से बिल्कुल भी जाने नहीं देना है। तो चलिए फटाफट यहाँ से आप देखिए, फिर आपको सारा कुछ समझ में आने वाला है। और दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताइए आप में से किसका किसका सपना है बिहार पुलिस कांस्टेबल बनने का, किसका किसका सपना है वर्दी वाला जॉब का। तो आप सभी कमेंट करके बताइए आप में से कौन-कौन बिहार पुलिस बनना चाहते हैं। तो दोस्तों आप लोगों का ये रहता है कि बिहार पुलिस बनने के लिए क्या चाहिए। तो बिहार पुलिस अगर आप बनना चाहते हैं तो अगर आप बारहवीं पास है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और यहाँ पर आप लोगों को सारा कुछ दिखाने वाले हैं। इसके बाद आपका एज अगर 18 साल कंप्लीट हो गया तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा एज के बारे में, तो जनरल कैटेगरी के लिए 18 साल मांगा जाता है, ईडब्ल्यूएस के लिए 18 साल, बीसीबीसी के लिए 18 साल, एससी एसटी के लिए 18 साल। इसके बाद यहाँ पर अधिकतम उम्र का कंडीशन जनरल में 25 साल है, ईडब्ल्यूएस में 25 साल है, बीसीबीसी में 27 साल है, एससी एसटी में 30 साल है। और यहाँ पर महिलाओं का दिया हुआ है, तो जनरल में अधिकतम उम्र महिलाओं के लिए 25 है, ईडब्ल्यूएस में 25 है, ईबीसी में 28 है और बीसी कैटेगरी में भी 28 है, एससी एसटी में 30 साल है। तो ये तो हो गया उम्र का कंडीशन। दूसरा चीज़ यहाँ पर बारहवीं मांगा जाता है, आप किसी भी विषय से बारहवीं पास है तो बिहार पुलिस फॉर्म भरने के लिए आप एलिजिबल है। और जब आप सी एस पी सी के साइट पर आइएगा तो सी एस पी सी के साइट पर फॉर्म भरने का लिंक ये सब चीज़ें दिया हुआ है, तो उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की जो प्रक्रिया है, तो रजिस्ट्रेशन की जो प्रक्रिया इस तरह से है दोस्तों, जिसमें आपको अपना नाम, इसके बाद मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये सब चीज़ें देना पड़ता है। इसके बाद रिजर्व रिजर्वेशन का कैटेगरी, ये सब चीज़ें आपको देना है और आप किस कैटेगरी से आते हैं ये सब चीज़ें, डेट ऑफ बर्थ हो गया। और बिल्कुल आपको सावधानी से फॉर्म फिलअप करना। अगर आप इन सभी चीज़ों में गलती कर देते हैं तो यही एक बेहतर मौका आपके लिए रहता है। अगर आप फॉर्म सही तरीके से भरिएगा तो आपका सिलेक्शन लास्ट तक होगा ही होगा, अगर आपका एग्जाम सब कुछ अच्छा जाता है। लेकिन आप फॉर्म ही गलत भर दीजिएगा तो रेस से आप अभी ही बाहर हो जाते हैं। तो ऐसी गलती आपको कभी भी नहीं करना है। और आपके लिए दोस्तों एक बेहतर मौका इसलिए है कि अभी आप देखिएगा फॉर्म भरने का जो डेट है तो बहुत कम समय बचा हुआ है, तो आप सभी को फटाफट फॉर्म ये सब चीज़ें ज़रूर भर देना है। दूसरी बात ये रहता है कि इसमें क्या सिलेक्शन आसानी से हो सकता है? बिल्कुल दोस्तों हो सकता है। अब आप सभी को पता होगा कि बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन पूछा जाता है, टेंथ लेवल यानी दसवीं लेवल का क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन इसमें छः सेक्शन से पूछा जाएगा, हिंदी इंग्लिश दो भाषा पेपर हो गया जिसमें 18 से 20 क्वेश्चन तक पूछा जाता है। इसके बाद साइंस में तीन सब्जेक्ट, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी 25 से लेकर 28 क्वेश्चन तक। इसके बाद चार सब्जेक्ट हो गया, हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी इकोनॉमिक्स यानी जीके सेक्शन, और 10 क्वेश्चन मैथ से भी पूछा जाता है। तो इस तरह से मिला करके आपको, और बिहार जीके और करेंट अफेयर से भी 10 क्वेश्चन मिल पूछा जाएगा। तो इस तरह से मिक्स करके 100 क्वेश्चन इसमें पूछा जाएगा। इस 100 में से दोस्तों अगर आप सतहत्तर अठहत्तर क्वेश्चन बना लेते हैं तो आपका आसानी से सिलेक्शन होने वाला है। ये नहीं है कि बहुत टफ एग्जाम है। और यहाँ पर देखिएगा सीटों की संख्या भी अच्छा खासा सब कुछ है। तो सभी चीज़ों के बारे में आप लोगों को बताने वाले हैं।
दूसरी बात यहाँ पर ये रहता है कि हाइट को लेकर कि हाइट कितना चाहिए। तो अगर आपका एक पुरुष अभ्यर्थियों की बात करें तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट मांगा जाता है अगर आप general E W S B C category से है तो। अगर आप ई बी सी कैटेगरी और S C S T category से है तो 160 सेंटीमीटर हाइट चाहिए। और आप महिला है किसी भी कैटेगरी से है तो 155 सेंटीमीटर हाइट का कंडीशन है। तो ये तो हो गया हाइट का। यहाँ पर ये रहता है कि क्या मैं बॉर्डर लाइन पर हूँ तो फॉर्म भर सकता हूँ, तो भर सकते हैं, लेकिन होता क्या है कि अगर आपका एक सेंटीमीटर अधिक रहता है, जैसे एक सौ छप्पन है, तो वहाँ पर आपका आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा। आपको घर में लगेगा कि हम एक सौ पचपन छप्पन है, लेकिन वहाँ पर एक्यूरेट सही तरीके से चेक किया जाता है, इसलिए एक सेंटीमीटर अगर आप अधिक है तो आसानी से आपका सिलेक्शन होने वाला है। बाकी महिलाओं के लिए एक और चीज़ का कंडीशन रखा जाता है वज़न का। अगर आपका वज़न अड़तालीस के जी मिनिमम होना चाहिए, तो वज़न में ज़्यादातर नहीं छटते हैं। अगर आपका सैंतालीस छियालीस भी है तो थोड़ा बहुत आप पानी पी करके वहाँ तक आप पुरा सकते हैं। तो वज़न में आप नहीं छटने वाले। बाकी अगर आपका हाइट है और ये हाइट का देख लिए तो आपका सिलेक्शन आसानी से होने वाला है। दूसरी बात, आप बारहवीं पास है, एज का कंडीशन देख लिए अठारह से पच्चीस साल है और कुछ कैटेगरी में उम्र में छूट भी दिया हुआ है। ये सब चीज़ें हो गया दोस्तों। अब चलिए यहाँ पर बात करते हैं मेन रूप से। अभी दोस्तों आप लोग ये जानना चाह रहे होंगे कि इसमें टोटल फॉर्म कितना क्या फिलअप हुआ है, तो इसके बारे में भी आप लोगों को बताने वाले हैं। और दूसरी बात, यहाँ से आप देखिएगा तो फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट है, लास्ट डेट के बारे में यहाँ से आपको पता चलेगा। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 14 दिसंबर 2022। तो अब बहुत ही कम समय बचा हुआ है। सीटों की संख्या देखिएगा तो अच्छा खासा इस बार है। इसका पाँच गुना रिजल्ट दिया जाएगा, लगभग पैंतीस सौ अभ्यर्थियों का रिजल्ट इसमें दिया जाएगा। सैलरी भी इसमें अच्छा खासा है। जब आप ज्वाइन कीजिएगा लेवल तीन के अनुसार इक्कीस हज़ार सात सौ बेसिक सैलरी है, लेकिन इसमें आपको दोस्तों इकतीस हज़ार लगभग सैलरी मिलने वाला है। बत्तीस हज़ार लगभग इसमें आपको सैलरी मिलेगा। इक्कीस हज़ार सात सौ है इसमें हाउस रेंट, महंगाई भत्ता, चिकित्सा भत्ता, इसके बाद राशन मनी, ये सब सभी चीज़ें जुड़ करके आपको इकतीस हज़ार आपके मोबाइल पर प्लस का मैसेज आने वाला है जब आप ज्वाइन कीजिएगा। और हो सकता है आने वाले समय में ये सैलरी और बढ़ जाए, जब ये भर्ती प्रक्रिया तीन चार महीने अभी तो लगेगा ही सब कुछ कंप्लीट होने में। दूसरी बात ये देखिएगा, जब भी मद्य निषेध की भर्ती आती है तो बहुत अधिक समय नहीं लिया जाता, जल्द ही सारा कुछ कंप्लीट किया जाता है। तो इसका एग्जाम जो है दोस्तों उनतीस जनवरी 2023 को लिया जाएगा, डेट भी आ गया है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि तीन चार महीने में एक अच्छा खासा सरकारी नौकरी हाथ में रहे तो आपके लिए एक बेहतर मौका है, तो आप सभी फटाफट फॉर्म भर दीजिए। और दूसरी बात यहाँ पर देखिएगा तो बहुत अधिक फॉर्म भी फिलअप नहीं हुआ है, तो सारा कुछ आपको क्लियर करने वाले हैं। और आप सभी बिहार पुलिस कांस्टेबल नई भर्ती की भी इंतज़ार कर रहे हैं, तो दोस्तों आप सभी के लिए नई भर्ती के लिए पैंतीस हज़ार प्लस नया सीट क्रिएट किया गया है। तो यहाँ पर क्या होगा कि अब आपको अगले तीन चार साल पाँच साल तक लगातार हर साल आपको दस दस हज़ार करके भर्ती देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर अच्छा खासा नया सीट क्रिएट किया गया है। अब बात करते हैं इसमें अभी तक फॉर्म कितना फिलअप हुआ है। तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, रजिस्ट्रेशन नंबर अभी आप कीजिएगा तो इसी तरह से आपको टू जीरो फोर एट से मिलने वाला रजिस्ट्रेशन, यानी यहाँ से यह पता चलता है कि चार लाख पचासी हज़ार छः सौ सत्रह कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन किए हैं। तो क्या ये रियल रजिस्ट्रेशन है? तो आप सभी को पता होगा कि जो भी भर्ती बिहार पुलिस में आती है सी एस बी सी के माध्यम से या बिहार में कोई भी भर्ती आती है तो उसकी पूरी जानकारी आप लोगों को देते हैं। और आप सभी को अच्छे से पता होगा कि जो भी भर्ती पिछला मद्य निषेध में ही, तो उसमें क्या हुआ था कि एक लाख अस्सी हज़ार टोटल रजिस्ट्रेशन इसी तरह से हुआ था। और उस समय आप लोगों को बताए थे कि इसमें एक ही लाख लगभग रियल रजिस्ट्रेशन है, जो स्टूडेंट पेमेंट के ये सब चीज़ें। तो उसमें ऐसा ही हुआ, अंठानवे हज़ार टोटल कैंडिडेट फॉर्म भरे थे। इसमें चार लाख पचासी हज़ार अभी है, तो इसमें से लगभग ढाई लाख ऐसे कैंडिडेट है जो रियल रजिस्ट्रेशन किए हैं, यानी पेमेंट सारा कुछ किए हुए हैं। तो बात करते हैं अभी तीन दिन समय है तो लगभग तीन सवा तीन लाख इसमें फॉर्म फिलअप होने वाला है। और अगर छात्रों का इंटरेस्ट बढ़ता है तो अभी तीन दिन लास्ट समय, लास्ट समय में बहुत अधिक फॉर्म फिलअप होता है, तो ये साढ़े तीन लाख तक भी जा सकता है। तो ये है दोस्तों कि अगर आप अच्छे तरीके से तैयारी कीजिएगा तो आपका सिलेक्शन बिल्कुल होने वाला है, ऐसा नहीं है कि नहीं होने वाला है। तो यहाँ से आपको ये आइडिया हो गया। दूसरी बात, फॉर्म फ़ी की बात करें तो पुरुष अभ्यर्थियों के लिए छः सौ चालीस रुपये रखा गया है। अगर आप फीमेल है तो फीमेल का फ़ी बहुत ही कम रखा गया, मात्र एक सौ अस्सी रुपये फॉर्म का फ़ी है, तो आपको ज़रूर भर देना चाहिए क्योंकि फीमेल का भी अच्छा खासा सीट है और फीमेल का कटअप भी कम ही जाता है। लगभग आप साठ पैंसठ क्वेश्चन बना लीजिएगा, पैंसठ क्वेश्चन, तो आपका आसानी से सिलेक्शन होने वाला है। अब बात करते हैं अगर आप फॉर्म भर दिए हैं तो आपको तैयारी कैसे करना है। तो तैयारी के लिए दोस्तों एप्लीकेशन पर मद्य निषेध सिपाही का संपूर्ण तैयारी का स्पेशल कोर्स है, इस कोर्स से आप जुड़ जाइए। अगर आप बिहार पुलिस कांस्टेबल का पहले से ज्वाइन किए हुए हैं कोर्स तो आपको ये कोर्स लेने की ज़रूरत नहीं है, दोनों की तैयारी एक साथ हो जाएगा। अगर आप नहीं ज्वाइन किए हैं तो उस कंडीशन में ये कोर्स आप ले सकते हैं, जिसमें आप लोगों को GK, math, science, Hindi, English सभी विषय की तैयारी करवाएंगे। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी मिल जाएगा, यानी आपका आसानी से सिलेक्शन होने वाला है। जो पैटर्न है उसी पैटर्न पर आप लोगों को तैयारी करवाएंगे। तो देर किस बात की, फटाफट जाइए एप्लीकेशन से जुड़ करके बेहतरीन तैयारी में लग जाइए। दूसरी बात यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, तो अभी हाल ही फिलहाल में बासठ हज़ार नया सीट क्रिएट किया गया है, जिसमें से दरोगा का तेईस हज़ार है तो सिपाही का आप देखिएगा पैंतीस हज़ार। तो इसलिए दोस्तों अच्छा खासा पदों पर भर्ती आ रही है। और इसमें स्पष्ट कहा गया है कि दिसंबर महीने में बिहार पुलिस मुख्यालय के जो यहाँ पर है देखिएगा, दिसंबर के आखिरी या जनवरी में इसे भेज दिया जाएगा। तो यानी रिक्तियों की सारा कुछ आ जाएगा रोस्टर क्लियरेंस करके। तो इसी महीने जो है बिहार पुलिस कांस्टेबल की नई भर्ती आ रही है, बिहार पुलिस सिपाही वाला भर्ती। और मद्य निषेध का चौदह दिसंबर लास्ट डेट है, फॉर्म भरने का डेट खत्म होगा। इसके बाद आप लोगों को बिहार पुलिस कांस्टेबल का भी भर्ती देखने को मिल जाएगा। तो इसलिए आप सभी बेहतरीन तैयारी कीजिए और फटाफट आप सभी को एप्लीकेशन से जुड़ करके बिहार पुलिस कांस्टेबल का भी स्पेशल कोर्स है, कोर्स ज्वाइन करके अभी से आप तैयारी में लग जाइए। जब भर्ती आएगी तो आपको बहुत अधिक समय नहीं मिलने वाला है कि आप सोचिएगा कि छः महीना सात महीना समय मिलेगा, तैयारी करके अच्छे तरीके से सिलेक्शन लेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। जब भर्ती आएगी तो तीन महीने में एग्जाम ले लिया जाएगा। इसलिए आप सभी को अभी से एप्लीकेशन से जुड़ करके बेहतरीन तैयारी में लग जाना है सभी विषय की।
और बाकी यहाँ से सारा कुछ आप देख ही लिए। तो आप सभी फटाफट कमेंट करके बताइए आप में से किसका किसका सपना है वर्दी वाला जॉब का, और इस फॉर्म को आप में से कौन-कौन फिलअप कर दिए हैं। फटाफट कमेंट करके बताइए कौन-कौन तैयारी करना चाहते हैं। तो आप लोगों का अधिक कमेंट रहता है तो इस भर्ती के लिए आप लोगों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यूट्यूब पर भी बहुत सारा वीडियो प्रोवाइड करवाएंगे। देर किस बात की, आप सभी फटाफट कमेंट करके बताइए। तो यहाँ से दोस्तों आप लोगों को सारा कुछ समझ में आ गया। तो अभी आपके लिए एक बेहतर मौका है, ये मौका आपको हाथ से बिल्कुल भी जाने नहीं देना है।